नमस्कार, आप देख रहे हैं इकॉनमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo chakravarty. दोस्तों, आप में से बहुत ऐसे होंगे जिनकी आय कम हो गई है पिछले साल में 2019-20 की तुलना में। कोविड आने के बाद आपकी आय कम हो गई है, कहीं पे आपकी पे कट हो गई, किसी किस, किसी की नौकरी भी चली गई, शायद नौकरी वापस मिली है लेकिन कम सैलरी पर मिली है। आप अकेले नहीं हैं क्योंकि पूरे Middle class का ये हाल है हमारे देश में, और इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। Middle class किसको माना जाता है? दुनिया भर में माना जाता है कि आ, Middle class वो हैं जो हर रोज़ कम से कम दस डॉलर दस डॉलर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खर्च कर पाए। अब अगर आप अमेरिका का डॉलर भारत में कन्वर्ट करेंगे तो आपको लगेगा पचहत्तर रुपये है। खैर, एक चीज़ को कहा जाता है जिसको परचेजिंग पावर पैरिटी डॉलर कहते हैं, यानी कि पीपीपी डॉलर, और वो ऐस इस तरीके से नापा जाता है कि अगर एक डॉलर से मैं दस चीज़ें अमेरिका में खरीद सकता हूँ, वही दस चीज़ें भारत में खरीदने के लिए कितने पैसे देने होंगे। तो एक डॉलर जो अमेरिका में खरीदता है आज के डेट पे वो बाईस इक्कीस रुपए पे हम हमारे देश में खरीद सकते हैं। इसलिए पीपीपी डॉलर वही इक्कीस बाईस रुपए के आसपास बैठता है। तो अगर हम दस डॉलर लें, यानी प्रतिदिन अगर दस डॉलर लिया जाए तो आप देख लेंगे कि वही लगभग 200-220 के आसपास प्रति व्यक्ति का प्रतिदिन का खर्चा बैठता है। तो इसी लेवल पे अगर हम लें और उसी को ना वही नाप लेकर हम एक परिवार का देखें तो Middle class का कट ऑफ हम लेते हैं कि जो पच्चीस हजार रुपए से ज़्यादा जो परिवार हर महीने खर्च कर पाए, इसको हम लोअर Middle class कहेंगे, यानी कि निम्न मध्यम वर्ग। पच्चीस हजार से पचास हजार खर्च करने वाले लोग, पचास हजार से एक लाख तीस हजार तक खर्च करने वाले लोग, यानी कि ऐसे जो लोग हैं उनको हम कहेंगे प्रॉपर मध्यम वर्ग, मध्यम मध्यम वर्ग, Middle class जिसको प्रॉपर तरीके से कहा जा सकता है इन लोगों को। और एक लाख तीस हजार रुपए से ज़्यादा जो पारिवारिक खर्चा करते हैं प्रति महीने, इनको आप अपर Middle class, उच्च मध्यम वर्ग या रिच क्लास या संपन्न क्लास इनको कह सकते हैं। तो हमारे देश में कुल परिवार कितने हैं? लगभग बत्तीस करोड़। उनमें से अगर मैं पच्चीस हजार से ज़्यादा खर्च करने वाले कितने परिवार हैं? लगभग दस करोड़ थे दो हज़ार उन्नीस में औसतन। अब आप कहेंगे कि वाह बहुत बढ़िया है, हमारे देश में इसका मतलब लगभग बत्तीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो Middle class को बिलोंग करते हैं। लेकिन हम जानते हैं कि पच्चीस से पचास हजार रुपए जो खर्च करते हैं वो असल में आप उनको Middle class नहीं कह सकते हैं, वो निम्न मध्यम वर्ग के लोग हैं, क्योंकि पचास हजार खर्च करने के बाद खर्च करने के बाद आपके हाथ में कुछ रहता नहीं है। अगर आप बच्चों की स्कूल फीस देख लीजिए, आप घर का रेंट या ईएमआई ले लीजिए, आप जितना भी थोड़ा बहुत बिल है, इलेक्ट्रिसिटी बिल है, टेलीफोन बिल है, आप डीटीएच का खर्चा देते हैं, ऐसे सब कुछ, टेलीफ मोबाइल बिल भरते हैं, ये सब कुछ मिलाकर, खाना पीना सब कुछ मिलाकर, मेडिकल फीस, इंश्योरेंस सब कुछ मिलाकर पचास हज़ार के बाद ज़्यादा कुछ खरीदने के लिए बचता नहीं है। इसलिए इसको आप बाइंग क्लास नहीं कह सकते, ये कंज्यूमर क्लास नहीं है हमारे देश का। कंज्यूमर क्लास अगर हमको लेना है तो पचास हज़ार से जो ज़्यादा है उन्हीं को ले सकते हैं। लेकिन पच्चीस से पचास हज़ार जो कमाते हैं, वैसे हमारे देश में आठ करोड़ लोग 2019 में थे, आठ करोड़ परिवार 2019 में औसतन थे, यानी कि 25 प्रतिशत परिवार इसी लोअर इनकम ग्रुप में आते हैं, लोअर Middle class, निम्न मध्यम वर्ग के ग्रुप में आते हैं। पचास हज़ार से ज़्यादा कमाने वाले, पचास हज़ार से एक लाख तीस हज़ार, जिसको हम प्रॉपर Middle class कह रहे हैं, वैसे सिर्फ छः प्रतिशत परिवार थे, यानी कि लगभग दो करोड़ परिवार हमारे देश में 2019 में थे। और एक लाख तीस हज़ार से ज़्यादा खर्च करने वाले पारिवारिक, जिसको हम अपर Middle class या रिच क्लास कह रहे हैं, वैसे सिर्फ 16 लाख परिवार थे हमारे देश में, यानी कि आधा परसेंट ऐसे परिवार हमारे देश में थे जो ऐसा खर्च कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि कोविड के बाद क्या हुआ। 25 से पचास हज़ार खर्च करने वाले परिवार जो 8 करोड़ थे 2019 में, वो कोविड के तुरंत बाद गिरकर हो गए चार करोड़ नब्बे लाख। और ये मैं कोविड अक्टूबर की बात कर रहा हूँ, मतलब ये नहीं कि अप्रैल में के, अक्टूबर में जब रिकवरी आए तब की बात कर रहा हूँ, तब वो गिरकर चार करोड़ नब्बे लाख पे आ गए, यानी कि लगभग चालीस परसेंट गिरावट आया है जो 25 से पचास हज़ार में काउंट करते हैं। जो पचास हज़ार से एक लाख तीस हज़ार, मैंने आपको कहा था दो करोड़ थे, वो गिरकर एक करोड़ बीस लाख पर उतर आए हैं। एक करोड़ बीस लाख उनका नंबर हो गया। फिर से आप देखिए कि लगभग चालीस परसेंट कम हो गया है वो क्लास भी। सबसे ऊपर के लोग जो सिर्फ सोलह लाख परिवार थे, यानी कि आधा परसेंट, उनका क्या हुआ, सिर्फ पांच लाख बच गए। सिर्फ पांच लाख, पांच लाख मतलब आप शून्य दशमलव दो परसेंट के आसपास बच गए हैं, उससे ज़्यादा नहीं है जो टॉप लेवल के सबसे अमीर लोग हैं। इस तरीके से पूरा Middle class धंस गया है। और ये धसा क्यों है? क्योंकि नौकरियां नहीं हैं और बिजनेस का जो आय है, जो मिडिल बिजनेस करते हैं, छोटी दुकान चलाते हैं, जो मीडियम साइज के छोटे मोटे एंटरप्रेन्योर हैं या बिजनेसमैन हैं, उनका भी पिछले साल प्रॉफिट नहीं हुआ। सर्विस सेक्टर में तो बहुत बुरा हाल हुआ। बड़े बड़े जो पूंजीपति है उनका फायदा हुआ है, लेकिन वो 0.01% लोग ऐसे होंगे हमारे देश में। खैर, अगर हम देखें कि इस, जिस तरीके से धसा है, जिसको हम कहते हैं white collar job. White collar job क्यों कहा जाता है? मतलब ये सफ़ेद कपड़े पहन के, सूट बूट पहन के काम करते हैं, इसलिए इस तरीके से इनको कहा जाता है। मतलब जो प्रोफेशनल लोग हैं, लॉयर हुआ, डॉक्टर हुआ, इंजीनियर हुआ, मैनेजर हुआ, सरकारी बाबू हुआ, ऐसे जो नौकरियां हैं जो जो हमारे देश में 2020 अप्रैल में कोविड शुरू होने से पहले लगभग एक करोड़ अस्सी लाख के आसपास थे, एक करोड़ इक्यासी लाख के आसपास ऐसे हमारे देश में नौकरियां थी। 2021 के अप्रैल में आकर वो गिरकर एक करोड़ अड़तीस लाख पर उतर आया है। आप देखिए कि कुल टोटल हमारे देश में कामगार लोग 40 करोड़ के आसपास हैं जो कुछ काम कर रहे हैं, उनमें से सिर्फ एक करोड़ अस्सी लाख के आसपास वाइट कॉलर जॉब, बाबू वाला जॉब, मैनेजरियल जॉब करते हैं, प्रोफेशनल जॉब करते हैं, और वो भी गिरकर लगभग 25% गिरकर एक करोड़ चालीस लाख से कम पर उतर आया है। तो अगर ऐसा होगा तो क्या होगा? ऑब्वियसली इनकम भी उसी तरीके से गिर रहा है। इसीलिए आप देख रहे हैं Middle class का सपना किस तरीके से चकनाचूर हुआ है। और साथ में Middle class क्या चाहता है? Middle class चाहता है अपना एक बंगला हो, गाड़ी हो, फ्रिज हो, टीवी हो, ये सब चाहता है। तो हमारे सामने सीमा सीएमआई का लेटेस्ट डेटा है कि जनवरी से अप्रैल 2020, जो कि कोविड से पहले की बात है, कोरोना की, और जनवरी से अप्रैल 2021 जो कि सेकेंड वेव से पहले की बात है, इसकी तुलना हम करके आपको बताते हैं। तो पिछले साल कोविड होने शुरू होने से पहले जनवरी से अप्रैल के बीच लगभग 23 लाख ऐसे परिवार थे जो टीवी सेट, नया टीवी सेट खरीदना चाहते थे, ठीक है, 23 लाख ऐसे परिवार, और वो गिरकर क्या हुआ है, अब इसी साल के शुरू के जनवरी से अप्रैल में अगर हम देखें, वो गिरकर सिर्फ 7 लाख पर उतर आया, 23 लाख से 7 लाख पर उतर आया ऐसे लोग जो आप टीवी खरीदना चाहते हैं। अगर हम देखें कि फ्रिज, लगभग 26 लाख ऐसे लोग थे जो नया फ्रिज खरीदना चाहते थे पिछले साल कोविड से पहले, वो भी गिरकर अब सिर्फ 7 लाख पे आ गया एक साल बाद। हर साल वैसे ये बढ़ता है, हर साल बढ़ता है कि कितने लोग ज़्यादा खरीदना चाहते हैं, वो बढ़ता है, लेकिन ये घट गया, 7 लाख पर आ गया है। इसी तरह अगर हम टू व्हीलर का नंबर देखें तो पिछले साल 13 लाख परिवार टू व्हीलर खरीदना चाहते हैं, वो गिरकर अब 5 लाख पर उतर आया है। कूलर, पिछले साल 36 लाख परिवार ऐसे थे जो कूलर खरीदना चाहते थे, वो भी अब गिरकर सिर्फ 4.5 लाख, मतलब 4.5 लाख पर उतर आया है। और उसी तरह वॉशिंग मशीन, वहाँ पर भी लगभग 36 लाख परिवार वॉशिंग मशीन खरीदना चाहते थे पिछले साल जनवरी से अप्रैल के बीच, वो भी इस साल जनवरी के अप्रैल के बीच गिरकर 5 लाख पर उतर आया। तो आप देख रहे हैं कि जिस तरीके से Middle class का इनकम कम हो रहा है, आय कम हो रहा है, नौकरियां जा रही है, Middle class टाइप की नौकरियां कम हो रही है, उसी तरीके से जो चीज़ एक Middle class लाइफस्टाइल बनता है उसकी भी बिक्री कम सिर्फ नहीं हो रही है, खरीदने का जो चाह है वो भी कम हो रहा है। और ये एक ऐसी चीज़ है जो अभी जल्दी जाने वाला नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ कोविड के लिए नहीं हुआ है, क्योंकि हमारे देश में कोविड आने से पहले भी लगातार तीन साल तक स्लो डाउन मंदी चला है। याद रखिएगा, कोविड आने से पहले से तीन साल से लगातार मंदी चली है और कोविड आने के बाद ये नेगेटिव हो गया है। तो इससे निकलना उतना आसान नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि अब Middle class वाली जो सप वालों का जो सपना है वो टूटा है। और टूटने के साथ साथ Middle class को एक चीज़ सोचना पड़ेगा कि कितने दिन आप चुप रहेंगे। Middle class एक डरी हुई क्लास होती है, उनको लगता है कि बॉस जो कह रहा है उसको सुन लेते हैं, नहीं तो नौकरी चली जाएगी, है ना। और उसी तरीके से वो कहीं जाते हैं तो कोई कुछ कहता है तो वो डर से चुप हो जाते हैं। वो चाहते कि परिवार में, फैमिली में जो बच्चे हैं वो उनकी सुने, बीवी उनकी सुने। ये सब चीज़ें हैं जो Middle class को एक डरी हुई क्लास बनाकर रखती है और वो चुप बैठे रहते हैं। और जो पॉलिसी बनाते हैं वो पॉलिसी अपना बनाते रहते हैं जिसमें सिर्फ सूट बूट वालों का फ़ायदा रहता है। आप थोड़ा सोचिए, ये ज़रूर सोचिएगा कि आप क्या कर सकते हैं, आप किस तरीके से डेमोक्रेटिक तरीके से अपनी आवाज़ बुलंद कर सकते हैं। आज का एपिसोड यहीं तक है। न्यूज़ क्लिक को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने के बहुत सारे ऑप्शन हैं और हमको सपोर्ट करते रहिए।